C I E T N C E R T द्वारा प्रस्तुत है कक्षा चार की पाठ्य पुस्तक हमारे Aas Paas का नवा पाठ, Badalte Parivar. पृष्ठ छियासठ। यहाँ निम्मी, सेरिंग और नाजली के परिवारों के कुछ चित्र दिए गए हैं। नन्हा मेहमान। निम्मी का परिवार बहुत खुश है। उसके यहाँ नन्ही सी छोटी बहन आई है। पृष्ठ सड़सठ। चित्र में देखकर बताना है कि निम्मी के परिवार में छोटी बहन के जन्म से पहले कौन-कौन थे और अब इस परिवार में कुल मिलाकर कितने लोग हैं। बताओ, छोटी बहन के आने से निम्मी के सभी घर वालों के जीवन में क्या-क्या बदलाव आएगा? जैसे अब निम्मी अपना दिन कैसे बिताएगी? माँ अब क्या-क्या नए काम करेंगी? पिताजी, दादी और चाचा के दिन भर के कामों में निम्मी की नई बहन के आने से बदलाव हो जाएँगे। क्या तुम बता सकते हो कैसे? पृष्ठ अड़सठ। क्या तुम्हारे घर में या आस पड़ोस के किसी घर में बच्चे का जन्म हुआ है? घर में नन्हा बच्चा आने से कैसा लगता है? इससे घर में क्या-क्या बदलाव आते हैं? तुम्हारे या किसी रिश्तेदार के घर में जो सबसे छोटा बच्चा है उसके बारे में कुछ बातें पता करो और लिखो। उसका जन्म कब हुआ? वह लड़की है या लड़का? तुम्हारा उससे क्या रिश्ता है? उसका जन्म कहाँ हुआ? वह शक्ल में किससे मिलती है या किससे मिलता है? उसके बालों का रंग कैसा है? उसकी आँखों का रंग कैसा है? क्या उसके दांत हैं? उसे खाने में क्या देते हैं? अभी उसकी लंबाई कितनी है? पृष्ठ उनहत्तर। बच्चा दिन में कितनी देर सोता है? वह क्या-क्या आवाज़ें निकालता है? वह किसके पास ज़्यादा रहता है? अपनी कॉपी में बच्चे का एक फ़ोटो चिपकाओ या चित्र बनाओ। बदली हो गई। सेरिंग के बाबा को उनके ऑफिस से चिट्ठी मिली है। उसमें लिखा है कि उनको ऊंचा पद मिला है और अब उन्हें दूसरे शहर जाना है। सोचो, जब सेरिंग के बाबा ने अपने घर वालों को चिट्ठी दिखाई तो घर के अलग-अलग लोगों को कैसा लगा होगा। पृष्ठ सत्तर।
बाबा की बदली होने के कारण सेरिंग के परिवार में क्या-क्या बदलेगा? जैसे सेरिंग के परिवार में से कौन-कौन उसके पापा के नए घर में रहेंगे? सेरिंग अब किस स्कूल में जाएगा? क्या सेरिंग के दोस्त बदलेंगे? क्या तुम्हारे परिवार में भी किसी को काम के कारण नई जगह जाना पड़ा था? तुम्हें यह बदलाव कैसा लगा? चर्चा करो। क्या तुम्हारी कक्षा या स्कूल में भी दूसरी जगह से बच्चे आए हैं? यदि हाँ, तो उनसे बातचीत करो। वे कहाँ से आए हैं? पहली जगह का स्कूल कैसा था? उन्हें यहाँ क्या-क्या नया लगा? क्या उन्हें यह बदलाव अच्छा लगा? पृष्ठ इकहत्तर। शादी है। आज नाज़ली के यहाँ सब बहुत खुश हैं। उसके बड़े चचेरे भाई की शादी है। बताओ, क्या इस शादी के कारण नाज़ली के परिवार में कुछ बदलाव होंगे? क्या-क्या बदलाव होंगे? जिस घर से नाज़ली की नई भाभी आई है, क्या उस परिवार में भी कुछ बदलाव हुए होंगे? बताओ क्या-क्या? तुम भी अपनी माँ, चाची या मामी से पता करो कि वे उनकी शादी से पहले कहाँ रहती थीं। पृष्ठ बहत्तर। तब उनके परिवार में कौन-कौन थे? क्या तुम्हारे परिवार में भी किसी की नई-नई शादी हुई है? किसकी? कक्षा के दोस्तों से बात करो और पता लगाओ कि उनके घर में शादी कैसे होती है। क्या कुछ खास खाना पकाया जाता है? क्या-क्या? दूल्हा दुल्हन कैसे कपड़े पहनते हैं? शादी के नाच गाने किस तरह के होते हैं? तुम जब किसी शादी में गए थे, उसमें तुमने क्या-क्या देखा? अपनी कॉपी में चित्र बनाकर बताओ। कक्षा के और बच्चों के चित्र भी देखो। हमने देखा कि निम्मी, सेरिंग और नाज़ली के परिवारों में अलग-अलग कारणों से बदलाव हुए हैं। बदलाव के कारण लिखो। निम्मी के परिवार में, सेरिंग के परिवार में और नाज़ली के परिवार में। पृष्ठ तिहत्तर। क्या परिवारों में बदलाव कुछ और कारणों से भी हो सकते हैं? पता करो किन किन कारणों से। तीन बड़े लोगों से बात करो। एक तुम्हारे परिवार से, एक तुम्हारे दोस्त के परिवार से और एक अपने पड़ोसी के परिवार से। उनसे ये प्रश्न पूछो और तालिका में भरो। प्रश्न, आपका परिवार कितने सालों से यहाँ रह रहा है?
तुम्हारा परिवार, दोस्त का परिवार, आस पड़ोस का परिवार। दूसरा, यहाँ आने से पहले आपका परिवार कहाँ रहता था? तुम्हारा परिवार, दोस्त का परिवार, आस पड़ोस का परिवार। तीसरा प्रश्न है, आज आपके परिवार में कितने लोग हैं? तुम्हारे परिवार में, दोस्त के परिवार में और आस पड़ोस के परिवार में। चौथा प्रश्न है, आपके परिवार में दस साल पहले कितने लोग थे? तुम्हारे परिवार में, दोस्त के परिवार में और अड़ोस पड़ोस के परिवार में। पृष्ठ चौहत्तर। अगला प्रश्न, आपके परिवार में दस सालों में जो बदलाव हुए हैं, उनके क्या कारण हैं? आपके परिवार में, दोस्त के परिवार में और पास पड़ोस के परिवार में। अगला सवाल, इन बदलावों से आपको कैसा लगता है? तुम्हारे परिवार को, दोस्त के परिवार को और आस पड़ोस के परिवार को। अगला प्रश्न, तकनीकी बदलावों के कारण आपको किन परेशानियों का सामना करना पड़ता है? तुम्हारे परिवार को, दोस्त के परिवार को और आस पड़ोस के परिवार को। मेरा परिवार कल, आज, कल। सभी के परिवार किसी न किसी कारण से बदलते रहते हैं। देखें, तुम्हारा परिवार भी बदला है कि नहीं? जब तुम्हारे दादी दादा या नाना नानी तुम्हारे जैसे छोटे थे, तब भी क्या तुम्हारा परिवार वैसा ही था जैसा आज है? याद है, कक्षा तीन में तुमने सीताम्मा के परिवार के पेड़ का चित्र देखा था। तुमने अपने परिवार के पेड़ का चित्र भी बनाया है? चलो फिर से परिवार का पेड़ बनाएँ। अपने दादा दादी या नानी नाना से पता करो कि जब वे तुम्हारी उम्र के थे, तब उनके परिवार में कौन-कौन थे। अपनी कॉपी में उनमें से किसी एक के बचपन के परिवार का पेड़ बनाओ। क्या इस परिवार के पेड़ में तुम या तुम्हारे भाई बहन माता पिता दिखाई दे रहे हैं? अब तुम अपने आज के परिवार का पेड़ अपनी कॉपी में बनाओ। इस पेड़ में अब तुम कहाँ हो? आज तुम्हारे परिवार में कौन-कौन है? तुम्हारे दादी दादा या नानी नाना कहाँ हैं? पृष्ठ पिचहत्तर। बताओ, तुम्हारे आज के परिवार का पेड़ तुम्हारे दादी दादा नानी नाना के बचपन के पेड़ से किस तरह अलग है? स्कूल में वापसी। तुम कहाँ तक पढ़ाई करना चाहते हो? तुम्हारे मम्मी पापा ने कहाँ तक पढ़ाई की है? तुम्हारी दादी या नानी को कहाँ तक पढ़ाई करने का मौका मिला था?
तुम्हारी दादी और नानी की शादी किस उम्र में हुई थी? क्या तुमने किसी ऐसे कानून के बारे में सुना है जो लड़कियों और लड़कों की कम से कम किस उम्र में शादी हो इस बारे में बात करता है? बहुत सी ऐसी लड़कियाँ हैं जिनकी शादी 18 साल की आयु से पहले ही कर दी जाती है। इनमें से बहुत सी लड़कियों को तो स्कूल भी छोड़ना पड़ता है। रंगारेड्डी ज़िले की सुशीला के समान ऐसी बहुत सी लड़कियों की सच्ची कहानियाँ हैं जिन्होंने फिर से स्कूल जाना शुरू कर दिया। सुशीला को आगे पढ़ने के लिए पंचायत की तरफ़ से भी मदद मिली। पंचायत का कहना था कि बच्चों के लिए खेलना और पढ़ना बहुत ज़रूरी है। उनकी बचपन में ही शादी नहीं करनी चाहिए। पृष्ठ छिहत्तर। आंध्र प्रदेश का एक समूह विशेष कैंप लगाता है। इस कैंप द्वारा कम उम्र की शादीशुदा लड़कियों को फिर से स्कूल भेजने में मदद की जाती है। जंगम्मा और चिट्टी कहती हैं, हम पढ़ना चाहती हैं और अपने पैरों पर खड़ी होना चाहती हैं। पता करो और लिखो, क्या तुम्हारे आसपास कुछ ऐसे बच्चे हैं जिनका स्कूल छूट गया है? बात करके पता करो कि क्या वे फिर से पढ़ना चाहते हैं? वे आजकल क्या कर रहे हैं? क्या पिछले दिनों तुम्हारे घर में किसी की शादी हुई है? किसकी? पता करो दूल्हा दुल्हन की उम्र क्या थी? उन्होंने किस तरह के कपड़े पहने हुए थे? दुल्हन ने किस तरह के पहने थे और दूल्हा ने किस तरह के पहने थे? भोजन में क्या-क्या बनाया गया था? Badalte Parivar. अभी आप सुन रहे थे कक्षा चार की पाठ्य पुस्तक हमारे Aas Paas का नवा पाठ। प्रस्तुति C I E T N C E R T New Delhi, Bharat.